तो गाइस वेलकाव इन्स वीडियो गाइस टुडेस वीडियो आम टॉकिंग बाउट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो की मोस्ट प्रविली आप से इसमें जरूर पुछे जाते हैं यह जो है बिल्कुल मैंने बेसिक इसका लिया है कि जो आपके प्रीविए सर के कोशन है उन महां से आप इसको देख सकते हो तो इसमें मैंने कुछ ट्रिक्स की बारे मीने बात जिसी की ट्रिक है फॉर ट्रेनियल क्यया पासिटी very प्रेजिश्टीयर प्रिटूय फřिऊ पूसियर सब्सरा प्युव्चरा जा सकते हैं उसके बाद अगर आपने अभी तक अपनी प्रिपेशन आपको लग रहा है कि पता नहीं कैसी हुई है अभी कुछ टाइम से ही शुरू की थी अगर आपने दो या तीन महिने से पड़े पढ़ना शुरू किया था तो I know कि अभी इतना आपको तो सबसे अच्छा आपके पास ऑप्षिन है कि आप इस बुक के थूरू या तो आप इसमें ऐसे नोट कर सकते हो अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आप इसको इबुक को बाई कर लो ठीक है तो इसको कभी भी रिवाइस करते रहोगे तो मैंने पॉइंट पॉइंट् इसको पढ़ोगे तो most probably question जो है इसमें फर्स जाएंगे आपके जिसे कि अगर आपने इसमें नौ पेच है तो नौ पेच में मानू इसमें अगर आपके लिए तो उन डेट सो दो सो पॉइंट्स में से कम से कम 40-50 questions वह आप आराम से कर लोगे ठीक है और अगर आप एक यह आप पूरा पढ़ोगे तो आपको I think मेरे असाब से एक या दो घंटा लगेगा ठीक है अगर आपको यादने सारे points आपको काफी कम टाइम पर अगर आप पहली बार इन सारे points को पढ़ रहे हो तो आपको एक दो घंटे में सारे points जयाद हो जाएंगे ठीक है क्योंकि points आपको याद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि objective questions आते हैं ठीक है और आपको objective में तुर्णत आंसर देना होगा जैसे कि आप से पूछा जाएगा मतलो आप neural control and coordination पढ़ो और पूरे chapter में आप 2 या 3 घंटा देदो उसके बार आपको पता चले कि इसमें से एक ही question आया है तो यह आपका waste of time हो जाएगा ठीक है पर अगर आप इसको पढ़ोगे e-book के तो e-book के तो आप कम से कम एक या 2 घंटे के अंदर अपने 30 से 40 question प्रपे यह पूछा जाता है तो मैं आपको यही सजेशन दूगी कि अब जितना भी time बचा है उसमें थोड़ा सा शांती से आप अपनी पढ़ाई कीजिए ठीक है ज्यादा पैनिक मत हुजिए बिकॉस जब आप पैनिक हो जाओगे तो आप वो चीज़े अच्छे से नहीं कर पाओ अगर आपको लगता है कि आपके अच्छे से प्रिपेर नहीं हूए आपके तो आप ई-book के थुरू बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो points कर सकते हो ठीक है और अगर आप ने पहले से बहुत अच्छे से बढ़ाई कर रखे है तो आप अगर आप चाहो तो अपने रवाइस के अंदर भी ऐसा नहीं है कि आप नीट कर सकते हैं तब भी नीट को कर सकते हो अगर आप साथ दिन में भी अच्छे से बढ़ाई करते हो और सिर्फ वही पॉइंट्स पढ़ते हो जो कि इंपोर्टेंट है ठीक है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर कीजेगा शेयर कीजेगा अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी नीट का एक्जाम देने वाले हैं नेक्स्टी और जो आपके छोटे भाई बैन है उनको और उसके बाद आपकी अनाटमी और फीजियो की वीडियो आने लगेंगी और तब क्या होगा कि जो अभी वच्चे नीट का एक्जाम दे रहे हैं वो इस चैनल को कंटिनूर सब्सक्राइब रखेंगे और आगे उनकी पढ़ाई में ऐसी हेल्प रहेगी सुगाइस तिल देन टेक यह